Hello everyone, welcome to my YouTube channel gymnastic wali। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Cognitive Process. और आप सबको पता ही होगा कि ये हमारी फोर्थ यूनिट चल रही है यूजीसी नेट के सिलेबस के अकॉर्डिंग। इसमें आज हम जानेंगे कि Cognitive Process क्या है, कि संज्ञानात्मक प्रक्रिया किसे कहते हैं और उसके कितने टाइप्स हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं Cognitive Process. जैसा कि मैंने अभी बताया, Cognitive Process को हिंदी में बोलेंगे संज्ञानात्मक प्रक्रिया। संज्ञानात्मक का मतलब है, संज्ञान शब्द का अर्थ है जानना या समझना। इंग्लिश में हम एक बार पढ़ लेते हैं और फिर हम डिस्कस करेंगे। It is another name for mental processes और मेंटल एक्टिविटी। देखिए, इतना तो समझ में आ गया होगा कि संज्ञानात्मक कॉग्निटिव का मतलब मेंटल यानी मानसिक या बुद्धि से रिलेटेड है। It includes gaining knowledge through our thoughts, experiences and deep understanding by senses. और इसके दायरे में क्या-क्या आता है, वो है हमारे विचार, थॉट्स, और हम अपने इंद्रियों के द्वारा क्या-क्या ग्रहण कर सकते हैं, क्या-क्या समझ सकते हैं, वो सब इसके दायरे में आएगा। Other cognitive processes are thinking, knowing, remembering, judging, problem solving, perception, memory, thought and use of language etcetera. दूसरे जो संज्ञानात्मक प्रक्रिया के अंदर आते हैं वो चीज़ें हैं, हम कैसे किसी समस्या का समाधान करते हैं, हम क्या ग्रहण करते हैं, हमारी याददाश्त यानी मेमोरी में क्या-क्या रख सकते हैं, क्या-क्या हम ज़रूरत पड़ने पर रिकॉल कर सकते हैं और हम अपनी भाषा का इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं। Our brain performs number of tasks continuously. These all are part of cognitive processes. हमारे दिमाग में कुछ ना कुछ चलता रहता है पूरा दिन, और वो जो भी चलता रहता है वो सब हमारे Cognitive Process का पार्ट है, यानी कि हमारी Cognitive Process में आते हैं। All the time taking information and transforming it, storing it, recovering it and putting it to work. For example, while watching TV, we start smelling something burning. और थोड़ा सा विस्तार से अगर हम जानें तो हमें समझ में आएगा कि जो भी इंफॉर्मेशन हम अपने अंदर लेते हैं, समझते हैं, जिसके बारे में हम सोचते हैं और उसको ज़रूरत पड़ने पर दूसरे जगह पर इस्तेमाल करते हैं यानी ट्रांसफॉर्म करते हैं और अपने दिमाग में स्टोर करके रखते हैं, या फिर हम उसको अपने काम में इस्तेमाल करते हैं या दूसरे काम में हम उसका इस्तेमाल करते हैं, वो सारी चीज़ें संज्ञानात्मक प्रोसेस में आती हैं। उदाहरण के तौर पर यहाँ पर दिया गया है कि कभी-कभी हम टीवी देखते-देखते कुछ स्मेल का अनुभव करते हैं, हमें कुछ स्मेल सी आती है, यानी कि दो-दो काम भी हम एक साथ कर सकते हैं। कई बार हम टीवी देखते-देखते खाते भी रहते हैं। कहने का मतलब है कि जब हम अपनी इंद्रियों से देखने का काम करते हैं तो साथ में स्मेल का या खाने का या टच का यानी कि कॉम्बिनेशन भी चलता रहता है। ये सब जो एक्टिविटी है संज्ञानात्मक प्रोसेस का पार्ट है। Cognitive process is also known as thought processes, ये हम पहले जान चुके हैं, डिस्कस कर चुके हैं। As it covers wide spectrum of thought and behaviour, क्योंकि इसमें केवल एक विचार नहीं, बहुत सारे विचार आ सकते हैं, बहुत सारे हमारे व्यवहार भी आ सकते हैं। आगे हम जानते हैं टाइप्स ऑफ Cognitive Processes. देखिए दो तरह के हैं, basic cognitive processes and higher और कॉम्प्लेक्स Cognitive Process. तो सबसे पहले हम जानते हैं बेसिक क्या है। बेसिक में हमारे आते हैं sensation, perception, attention and memory. Sensation जिसे हम संवेदना भी कहते हैं हिंदी में, परसेप्शन यानी अनुभूति, अटेंशन यानी कि अवधान, ध्यान भी कह सकते हैं, अवधान ज़्यादा अप्रोप्रिएट वर्ड होगा यहाँ पर, और मेमोरी यानी कि याददाश्त। तो ये सारी जो चीज़ें हैं हमारे बेसिक Cognitive Process का पार्ट है, यानी कि हम अपनी इंद्रियों से क्या सेंस करते हैं, क्या महसूस करते हैं, उनमें से कौन-कौन सी इंफॉर्मेशन हम ग्रहण करते हैं, हम उनको अपने अवधान में यानी अटेंशन में, एक्टिव मेमोरी में किस-किस को लेते हैं, याद रखते हैं और ज़रूरत पड़ने पर उसका कैसे इस्तेमाल करते हैं। ये सब हमारे बेसिक Cognitive Process का पार्ट है। अब चलते हैं हायर या कॉम्प्लेक्स Cognitive Process की तरफ। इसमें आपके आएंगे इंटेलिजेंस, थॉट एंड लैंग्वेज। आप कितने बुद्धिमान हैं, आपकी बुद्धि कैसे कैसे काम करती है, कैसे आप सीखी हुई चीज़ को दूसरी सिचुएशन में, दूसरे कामों में इस्तेमाल कर सकते हैं, कब इस्तेमाल कर सकते हैं, कहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं, विचार क्या आते हैं, कैसे कैसे आते हैं, पॉजिटिव, नेगेटिव और भाषा, ये सब हमारे हायर यानी कि कॉम्प्लेक्स Cognitive Process का पार्ट है। तो दोस्तों आज इतना ही। इस वीडियो में हमने जाना Cognitive Process यानी कि संज्ञानात्मक प्रक्रिया क्या है और उसके कौन-कौन से प्रकार हैं। नई वीडियो में फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए आप वेट करिए और हमसे इसी तरह से जुड़े रहिए, सुनते समझते रहिए, अपना ख्याल रखिए। Bye bye.